को मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूं आप सबके अपने चैनल day today learning पर। तो दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं bihar D.EL.ED marathon class दोस्तों, जो कि आपके हिंदी की होने वाली है। दोस्तों हिंदी का जो भी आप लोग का सिलेबस है उन सभी के आधार पर जितने भी क्वेश्चंस दोस्तों विगत वर्षों में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों हो जाइए तैयार आप लोग अपने इस बेहतरीन से क्लास के लिए और हम आप लोग के इस क्लास को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न है, पानी पानी होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? ऑप्शन नंबर ए लज्जित होना, बी पानी में भीग जाना, सी शांत होना या डी निराश होना। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लज्जित होना। दोस्तों पानी पानी होना मुहावरे का अर्थ होता है लज्जित होना। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, दोहा किस प्रकार का छंद है? ऑप्शन नंबर ए मात्रिक, बी वर्णिक, सी प्रगाथ या डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों दो, दोस्तों दोहा जो होता है वो जो होता है हमारा मात्रिक छंद होता है, मात्रिक छंद, क्योंकि दो, दोस्तों दोहा में अर्ध अर्ध मात्रिक होता है, पूर्ण मात्रिक होता है, मात्रिक छंद होता है, उसमें मात्राओं का उपयोग किया जाता है। दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, काव्य गुण के विषय में गलत कथन है। ऑप्शन नंबर एक जो है आ, आचार्य मम्मट के अनुसार गुण रस के उत्कर्ष के कारण रूप धर्म है। ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों आचार्य भरत के गुणों की संख्या आठ मानी है। ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों जिसमें स्वच्छता, सरलता और सहज ग्राह्यता हो प्रसाद गुण कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों माधुर्य गुण का संबंध श्रृंगार, करुणा और शांत रसों से होता है। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आचार्य भरत के भरत ने गुणों की संख्या आठ मानी है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, मेरा भाई मेरा बड़ा भाई लंदन लंदन जा रहा है, वाक्य में पदबंध बताएं। दोस्तों इसमें एक संबंध क्या है, पदबंध क्या है? तो ये, ये, ये दोस्तों क्या है, क्रिया विशेषण पदबंध है या संज्ञा पदबंध है या सर्वनाम पदबंध है या विशेषण पदबंध है? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा ऑप्शन में बी यानी कि संज्ञा पदबंध होगा, क्योंकि इसमें दोस्तों संज्ञा का संबंध बता, बता रहा है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? ऑप्शन में ए हमें कितनी कष्टों को सहना पड़ा। ऑप्शन में बी है दोस्तों हमें कितने कष्ट सहने पड़े। ऑप्शन में सी है दोस्तों हमें कितने कष्टों को कष्टों को सहने पड़े। ऑप्शन में सी है हमें हमें कितने कष्टों को सहना पड़ा। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा ऑप्शन में बी होगा, यानी कि हमें कितने कष्ट सहने पड़े। दोस्तों इस शुद्ध वाक्य है, बाकी जो भी है ये सब अशुद्ध है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? मैं आपके दर्शन करने आया हूँ। ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, मैं दर्शन करने आया हूँ। ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, मैं आपका दर्शन करने आया हूँ, आपका। ऑप्शन नंबर डी है दर्शन करने आया हूँ आपके। तो दोस्तों इसका एक, इसमें शुद्ध इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा है? दोस्तों इसमें जो शुद्ध वाक्य है वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मैं आपके दर्शन करने आया हूँ। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, मेट्रोलॉजिस्ट का हिंदी परिभाषा क्या होगा? तो दोस्तों जो मेट्रोलॉजिस्ट होता है उसका मतलब क्या होता है? अंतरिक्ष विज्ञान होता है, या मशीनक होता है, या मौसम विज्ञान होता है, या लेखाकार होता है। तो दोस्तों अंतरिक्ष विज्ञान, तो दोस्तों अंतरिक्ष विज्ञान को हम लोग क्या कहते हैं? तो दोस्तों अंतरिक्ष विज्ञान विज्ञान को आप सभी को पता होगा कि स्पेस साइंस कहते हैं अंतरिक्ष विज्ञान को। अंतरिक्ष अंतरिक्ष विज्ञान को क्या कहते हैं दोस्तों? स्पेस साइंस कहते साइंस कहते हैं। और मशीनक, मशीनक को क्या कहते हैं दोस्तों? तो मशीनक को दोस्तों कहते हैं हम लोग मैकेनिक मैन, मशीनक, सॉरी दोस्तों मशीनक, मशीनक को हम लोग कहते हैं मैकेनिक मैन, मैकेनिक मैन। उसके बाद में है दोस्तों हमारा लेखाकार। लेखाकार को दोस्तों कहते हैं अकाउंटेंट। लेखाकार यानी कि जो हिसाब किताब देखता है उसको अकाउंटेंट कहते हैं। दोस्तों जो हमारा ऐसी मौसम विज्ञान है उसी को कहते हैं हम लोग मेट्रोलॉजिस्ट। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, केशव कहीं न जाए का कहिए, देखत तब रचना विचित्र अति समुझी मन ही मन रहिए, में निम्नलिखित में कौन सा रस है? दोस्तों इसमें रस कौन सा है? तो दोस्तों आ, इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन में ए अद्भुत रस, बी हास्य रस, सी श्रृंगार रस या डी भयानक रस। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा हमारा ऑप्शन में ए, यानी कि अद्भुत रस। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हमारा, प्रोबेशन, प्रोबेशन का हिंदी परिभाषा क्या है? ऑप्शन में ए समीक्षा, बी संवीक्षा, सी पविविच्छा या डी दीक्षावधि। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर है वो होगा हमारा पविविच्छा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, बहिष्कार, बहिष्कार शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो बहिष्कार, बहिष्कार का संधि विच्छेद क्या होगा? तो बहि प्लस कार या बहि प्लस कार या बहि प्लस सकार या बहिष्क, बहिष्क प्लस आकार, आर, बहिषक प्लस आर. तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों निम्नलिखित ऑप्शन में जो भी दिया गया है उसको आप लोग ध्यान से पढ़ें। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा हमारा बही प्लस कार, यानी कि बही, बही प्लस कार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है वो एग्जैक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, कुएं में गिरना मुहावरे का क्या अर्थ है? नशे में होना, धोखा खाना, विपत्ति में पड़ना या अपमानित होना। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? कुएं में गिरना। तो दोस्तों कुएं में गिरना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों कुएं में गिरना मुहावरे का अर्थ होता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि विपत्ति में पड़ना। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से भाव वाच्य का चयन कीजिए। मुझसे चला नहीं जाता, ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों वे गा नहीं सकते। ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों आइए चले। ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों अब चलते हैं। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा मुझसे चला नहीं जाता। इस दोस्तों वाक्य में भाव का बोध हो रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल ही सही जवाब है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, यथाशक्ति में समास है। ऑप्शन नंबर ए द्वंद्व समास, बी अव्ययीभाव समास, सी द्विगु समास या डी तत्पुरुष समास। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों यथाशक्ति, यथाशक्ति में कौन सा समास होता है? तो दोस्तों यथाशक्ति में अव्ययीभाव समास होता है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, अ, पीपल की घनी छाव में आराम करो में रेखांकित पदबंध क्या है? दोस्तों इसमें पदबंध क्या है? संज्ञा पदबंध है, सर्वनामिक पदबंध है, विशेषण पदबंध है या क्रिया पदबंध है? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसमें विशेषण पदबंध है, यानी कि पीपल की घनी छाव में आराम करो। दोस्तों पीपल की विशेषता का बात हो रहा है यहाँ पे। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, का बरखा जब कृषि सुखने लोकांकिक का सही अर्थ है। का बरखा जब कृषि सुखाने लोकां लोक, लोकोक्ति का सही अर्थ है। ऑप्शन में ए वर्षा ऋतु के बाद फसल कटती है। ऑप्शन में बी वर्षा ऋतु से कृषि को लाभ होता है। ऑप्शन नंबर सी काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ होती है। ऑप्शन में डी काम बिगड़ने के लिए वर्षा आती है, काम बिगाड़ने के लिए वर्षा आती है। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा, होगा काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ होता है, काम बिगड़ने पर सहायता व्यर्थ होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मैंने किराएदार नहीं रखे मुसीबत मोल ले ली। मैंने किराएदार नहीं रखे मुसीबत मोल ले ली, वाक्य प्रकार का चयन कीजिए। किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, विधिवाचक वाक्य है या मिश्र वाक्य है। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो ये जो है इस संयुक्त वाक्य है, यानी कि ऑप्शन में बी जो है बिल्कुल सही है। रात दिन में निम्न में कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास, नज्ज समास या द्वंद्व समास या द्विगु समास। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा होगा द्वंद्व समास। दोस्तों द्वंद्व समास को पहचानने का सबसे बड़ा नियम यही होता है कि दोस्तों अगर इस तरह का अगर कोई भी लाइनिंग आ, आ जाता है तो हम इसको द्वंद्व समास कहते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, मत्ते मत्ते शब्द के लिए सही संधि विग्रह चुने। ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों मत प्लस एक के, ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों मति प्लस एक के, ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों मति प्लस एक के, ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों मत प्लस एक के। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा मत प्लस एक के, यानी कि मत प्लस एक के, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वो बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनाना लोकांक्ति लोक, लोको, लोकोक्ति का अर्थ है। ऑप्शन में ए अपनी प्रशंसा स्वयं करना, तोते को बोलना सीखना सिखाना, या ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों अपने को बहुत योग्य समझना, ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों दूसरों दूसरे की तारीफ करना। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर वो होगा वो होगा अपनी प्रशंसा स्वयं करना, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, सोहत ओढ़े पीठ पट, सोहत ओढ़े पीठ पट श्याम सलोने गात, मन मनहु नीलमणि शैल पर आपत पर पर ए प्रभात, दी गई पंक्ति में कौन सा अलंकार है? ऑप्शन में ए उत, उत्प्रेक्षा अलंकार, बी रूपक अलंकार, सी श्लेष अलंकार या डी यमक अलंकार। तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका एग्जैक्ट आंसर होगा, होगा हमारा उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।